नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel JS topic study में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम प्रतिस्थापन विधि से raikhik samikaran को हल करना सीखेंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने हमें कमेंट किया था कि सर प्रतिस्थापन विधि को आसानी से समझा दीजिए ताकि हमें समझ में आ जाए, क्योंकि ये विधि थोड़ी सी हमें टफ लगती है। तो आज की इस वीडियो में हम बहुत ही सिंपल तरीके से सीखेंगे कि किस प्रकार से आप प्रतिस्थापन विधि से raikhik samikaran को हल कर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। आप फटाफट से नीचे जो लाइक का बटन है उसको दबा दीजिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको दो सवाल करवाऊंगा। अगर आप इन दोनों को पूरा एंड तक देख लेते हैं तो मैं दावा करता हूं कि आप कभी भी प्रतिस्थापन विधि में गलतियां नहीं करेंगे। तो चलिए, हमारा जो पहला सवाल है इसको हम सॉल्व करते हैं। तो पहला सवाल क्या है, x प्लस वाई बराबर चौदह और x माइनस वाई बराबर चार। इसमें दो समीकरण होते हैं, दोनों को मिलाकर हमें हल करना होता है। ठीक है, तो चलिए पहले सवाल को हल करते हैं। यहाँ पर लिख लेते हैं, क्या है देखिए, x प्लस वाई बराबर कितना है चौदह, ठीक है, और x माइनस वाई बराबर कितना है चार। ठीक है, ये हमने सवाल को लिख लिया है। चलिए अब हम इसको सॉल्व करेंगे प्रतिस्थापन विधि से। तो देखिए इसको नाम दे देते हैं। सबसे पहले ये हो गया हमारा समीकरण एक और ये हो गया हमारा समीकरण दो। ठीक है, अब हमें इसमें करना क्या होता है कि या तो हम समीकरण एक से x या y का मान निकालकर समीकरण दो में प्रतिस्थापित कर दें, या फिर समीकरण दो में से x या y का मान निकालकर समीकरण एक में प्रतिस्थापित कर दें। ठीक है, तो इस प्रकार से इसको हल किया जाता है। तो चलिए हम क्या करेंगे, समीकरण एक से x या y का मान निकालेंगे, समीकरण दो में प्रतिस्थापित कर देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा। ठीक, तो चलिए हम यहाँ पर लिख देते हैं समीकरण एक से हल करने पर। ठीक है, समीकरण एक से हम हल कर रहे हैं तो समीकरण एक को लिख लेते हैं। देखिए क्या है समीकरण एक, x प्लस वाई बराबर चौदह। ठीक है, यही है। अब हमें क्या करना है, इसमें से या तो हम x का मान निकाल लें या y का मान निकाल लें। तो हम इसमें से x का मान निकाल लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर क्या है, x और y को उस तरफ भेज देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, देखिए चौदह तो पहले से ही है और y को उस तरफ भेजेंगे तो ये आ जाएगा माइनस का y, यहाँ पर प्लस का है उस तरफ जाकर माइनस का हो जाएगा। तो इसको हम समीकरण तीन नाम दे देते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, ये जो x का मान आया है इसको हम समीकरण दो में रखेंगे, एक में नहीं रखेंगे क्योंकि एक से तो हमने मान निकाला ही है। तो हम क्या करेंगे, इसको समीकरण दो में रख देंगे। तो यहाँ पर लिख देते हैं समीकरण तीन का मान, तीन का मान समीकरण दो में प्रतिस्थापित करने पर, ठीक है, प्रतिस्थापित करने पर, ठीक है, ये हम यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। तो समीकरण तीन का जो मान आया है इसको हम समीकरण दो में प्रतिस्थापित करेंगे, ठीक है। तो समीकरण दो क्या है, x माइनस वाई बराबर चार, तो इसको यहाँ पर लिख लेते हैं x माइनस वाई बराबर चार, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, x का मान रख देंगे। x का मान क्या है, चौदह माइनस वाई, तो यहाँ पर हम रख देंगे x के जगह पर क्या रख देंगे, चौदह माइनस वाई, तो यहाँ पर रख देते हैं चौदह माइनस वाई, यहाँ पर y पहले से है माइनस का, तो ये माइनस वाई बराबर यहाँ पर क्या है, चार है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब देखिए यहाँ पर चौदह है तो ये आ जाएगा चौदह, वाई और वाई कितना हो जाएगा, माइनस का दो वाई बराबर ये हो जाएगा चार, ठीक है, क्लियर है। अब देखिए चौदह को उस तरफ भेज दीजिए, तो यहाँ पर क्या है, देखिए माइनस का टू वाई बराबर यहाँ पर चार पहले से है और ये चौदह उस तरफ जाएगा, ये प्लस का है उस तरफ जाकर क्या हो जाएगा, माइनस का चौदह हो जाएगा, ठीक। यहाँ पर देखिए अब ये बचा माइनस का दो वाई बराबर चौदह में से चार चले जाएंगे तो कितना बचेगा, माइनस के दस बचेंगे, ठीक है। ये माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा और दो को नीचे भेज दीजिए तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, y बराबर दस बटे ये दो नीचे आ जाएगा, दस बटे दो, ठीक है। काट दीजिए, दो से दो एकम दो, दो पंजे दस, ठीक है। क्या आ जाएगा देखिए यहाँ पर y बराबर कितना आ गया है, पाँच आ गया है, ठीक है। तो ये हमारे y का मान निकल कर आ गया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है, x का मान निकालने के लिए y के मान को किसी भी समीकरण में रख देंगे, ठीक है। तो चलिए हम समीकरण एक में रख देते हैं इसको। समीकरण एक क्या है, x प्लस वाई बराबर चौदह, ठीक है। इसको यहाँ पर कर लेते हैं, y का मान, y का मान समीकरण एक में रख देते हैं, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। तो समीकरण एक क्या है, x प्लस वाई बराबर चौदह, ठीक है। और हमारा y का मान कितना आया है, पाँच आया है। तो चलिए y का मान यहाँ पर रख देते हैं पाँच, x प्लस वाई का मान कितना है, पाँच बराबर चौदह, ठीक है। अब इस पाँच को उस तरफ भेज दीजिए, x बराबर दस माइनस पाँच, ठीक है, दस नहीं सॉरी यहाँ पर कितना है, चौदह है, ठीक है। तो यहाँ पर आ जाएगा चौदह माइनस पाँच, ठीक। तो x बराबर कितना आ जाएगा, चौदह माइनस पाँच यानी कि नौ, ठीक है। चौदह में से पाँच जाएंगे तो नौ बचेगा। x का मान आ गया है हमारा नौ और y का मान कितना आया है, पाँच आया है, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया है। देखिए कितनी आसानी से हमारा पहला सवाल सॉल्व हो गया है। अगर आपको समझ में नहीं आया है तो दूसरे सवाल को और देख लीजिए, आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। तो चलिए अब दूसरे वाले सवाल को हम सॉल्व कर लेते हैं, ठीक। तो दूसरा सवाल क्या है, s माइनस टी बराबर तीन, दूसरा समीकरण है इसी का, s upon three plus T upon two बराबर सिक्स। देखिए इसको बहुत ही आसानी से हम सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख लेते हैं क्या है, s माइनस टी बराबर कितना है, थ्री है, और यहाँ पर क्या है, s upon three plus T upon two बराबर सिक्स। तो इनको भी हम नाम दे देते हैं, ये हो गया समीकरण एक और ये हो गया समीकरण दो। देखिए अब हम इसको बहुत ही आसानी से हल करने वाले हैं, ठीक है। तो हमें करना क्या है, या तो हम समीकरण एक से s या t का मान निकाल कर दो में रख दें, या फिर दो में से हम s या t का मान निकाल कर एक में रख दें, ठीक है। तो हम समीकरण एक से ही मान निकालेंगे और दो में रख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं समीकरण एक से हल करने पर, ठीक है। समीकरण एक से हम हल कर रहे हैं तो समीकरण एक को यहाँ पर लिख लेते हैं, क्या आ जाएगा, s माइनस टी बराबर थ्री, ठीक। अब हम क्या करेंगे, s का मान निकाल लेते हैं, तो s को यहीं पर रहने देंगे, t को उस तरफ भेज देंगे। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, s बराबर यहाँ पर थ्री पहले से है और t को उस तरफ भेजेंगे, ये माइनस का है, उस तरफ जाकर क्या हो जाएगा, प्लस का t आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। चलिए अब देखिए क्या करेंगे, इसको हम समीकरण तीन बना देते हैं, ठीक है। ये हो गया समीकरण तीन, ठीक है। अब हमें क्या करना है, ये जो s का मान आया है इसको हम समीकरण दो में रखेंगे, एक में नहीं रखना है क्योंकि एक से तो हमने मान निकाला ही है, इसको काय में रखेंगे, दो में रखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लिख देते हैं समीकरण तीन का मान, समीकरण तीन का मान समीकरण दो में रखने पर, ठीक है, दो में रखने पर, ठीक है। तो समीकरण दो क्या है, s upon three plus T upon two बराबर सिक्स, इसको यहाँ पर लिख लेते हैं। तो देखिए क्या है, s upon three plus T upon two बराबर सिक्स, ये है समीकरण दो। अब इसमें हम s का मान रखेंगे, s का मान क्या है, थ्री प्लस टी, तो यहाँ पर रख देते हैं, s के स्थान पर रखेंगे, क्या रखेंगे, थ्री प्लस टी अपॉन, यहाँ पर थ्री है तो थ्री आ जाएगा, फिर इसके बाद में क्या है, प्लस, तो ये प्लस आ गया, यहाँ पर क्या है, टी अपॉन टू, ठीक, क्लियर है। इसके बाद बराबर में क्या है, सिक्स है। चलिए ये हो गया। अब देखिए ये एक भिन्न के रूप में है, है ना, ये ये भिन्न के रूप में है, ये भी भिन्न के रूप में है, तो हम इसको एलसीएम लेकर हल करेंगे, ठीक है। तो इन दोनों का एलसीएम क्या आ जाएगा, तीन और दो का एलसीएम क्या आएगा, छः आ जाएगा, तो यहाँ पर हम लिख देते हैं छः, ठीक है। अब क्या करना है, देखिए भिन्न को जिस तरीके से हल करते हैं उसी तरीके से हम इसको हल करेंगे। तो तीन का भाग लगाएंगे, छः में कितनी बार जाएगा, तीन दूनी छः, दो बार। अब जो दो आया है उस दो का गुणा कर देंगे ऊपर, तो क्या आ जाएगा, देखिए दो गुणा थ्री प्लस टी, ठीक है। फिर इसके बाद प्लस है तो ये प्लस आ गया। अब दो से भाग लगाइए, छः में कितनी बार जाएगा, दो तीन छः, तीन बार गया, उस तीन का गुणा कर देंगे ऊपर टी में, तो कितना हो जाएगा, थ्री टी, ठीक। इसके बाद में बराबर ये आ जाएगा सिक्स का सिक्स आ जाएगा, ठीक। चलिए अब इसका गुणा कर देते हैं यहाँ पर, दो तीन छः हो जाएगा, तो ये हो गया हमारा कितना, छः। इसके बाद में प्लस दो का गुणा टी में करेंगे तो ये क्या आ जाएगा, टू टी आ जाएगा। फिर इधर पे क्या है, प्लस, तो ये प्लस हो गया। यहाँ पर क्या है, थ्री टी और बटे में क्या है, यहाँ पर सिक्स है, और बराबर में क्या है, बराबर में भी सिक्स है। चलिए अब देखिए क्या करेंगे, ये सिक्स है तो ये सिक्स ही रहेगा, और दो टी और तीन टी कितनी हो जाएंगी, फाइव टी, ठीक है। तो ये हो गया हमारा फाइव टी ठीक, और बटे में यहाँ पर कितना है सिक्स और बराबर में भी सिक्स है, ठीक है। चलिए अब देखिए इस छः का गुणा यहाँ पर कर देंगे कितना हो जाएगा, ये छः प्लस फाइव टी बराबर यहाँ पर इसका गुणा इसमें करेंगे कितना हो जाएगा छत्तीस, ठीक है, तो ये हो गया छत्तीस, ठीक है। इस छः को उस तरफ भेज देंगे तो यहाँ पर आ जाएगा छत्तीस और माइनस का छः, ये वाला छः उस तरफ चला गया माइनस का छः, और यहाँ पर क्या बचा फाइव टी। क्लियर है। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ से छत्तीस में से छः जाएंगे तो कितना बचेगा, तीस बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर ये जो फाइव है इसको हम नीचे ले आते हैं तो तीस बटे पाँच आ जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा टी, ठीक है, पाँच नीचे आ गया। चलिए अब पाँच से काट देते हैं, पाँच कम पाँच, पाँच छक्का तीस, ठीक है। तो हमारा टी का मान क्या आ गया है, छः आ गया है, ठीक है। टी का मान क्या आ गया है, छः आ गया है। अब हमें एस का मान और निकालना है, तो एस का मान कैसे निकलेगा, किसी भी समीकरण में हम टी का मान रख देंगे और हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पर लिख लेते हैं टी का मान, टी का मान समीकरण, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है। टी का मान अब हम समीकरण एक में रख देंगे। समीकरण एक क्या है, एस माइनस टी बराबर थ्री, ये है। तो यहाँ पर हम टी का मान रख देते हैं, तो यहाँ पर एस माइनस टी का मान कितना है, छः है, तो ये हो गया छः बराबर यहाँ पर थ्री है तो ये थ्री आ गया। क्लियर है। अब हम क्या करेंगे, छः को उस तरफ भेज देंगे, तो यहाँ पर एस बराबर तीन, ये माइनस का है उस तरफ जाकर प्लस का छः हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, एस बराबर छः और तीन नौ, ठीक है। तो एस बराबर आ गया हमारा कितना, नौ, और टी बराबर कितना है, सिक्स है, ठीक है। तो छः और नौ ये हमारे आंसर आ गए हैं। तो देखिए कितनी आसानी से हमने दोनों सवालों को सॉल्व कर लिया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कि किस प्रकार से प्रतिस्थापन विधि से सवालों को सॉल्व किया जाता है। अगर समझ में आ गया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं, पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।